नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप live cities देख रहे हैं। बिहार सहित पूरे देश में आज नीतीश कुमार की चर्चाएं हो रही हैं। बिहार सहित पूरे देश की राजनीति में नीतीश कुमार का नाम क्यों बार बार लिया जा रहा है, क्यों सबकी जुबान पर नीतीश कुमार ही है, इसकी वजह आप जानते होंगे। इसी महीने 23 जून को तमाम विपक्ष के बड़े बड़े नेता जो हैं उन्हें पटना बुलाया गया। नीतीश कुमार ने सभी को बुलाया, सभी को एक साथ बैठाकर मीटिंग की। विपक्षी नेताओं की एकजुटता राजधानी पटना में देखने को मिली। बिहार लोकतंत्र की जननी वाली धरती, जो ज्ञान और तपोवन की धरती है, बिहार की धरती पर संस्कृति और इसकी जो इतिहास है उसकी विरासत अभी भी आपको देखने को मिलती है। नीतीश कुमार जो कि बिहार के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने कुछ ऐसा कर दिया है, तमाम जितने गैर भाजपाई दल हैं उन सभी को साथ लाकर ये दिखा दिया है कि अगले साल लोकसभा चुनाव जो होने हैं उससे पहले विपक्ष में इतना दम है, इतना मादा है कि सभी एक साथ हो गए। वोटिंग परसेंटेज की भी बात होती है, तो फिर अगले साल बीजेपी के लिए काफ़ी सफ़र जो है वो मुश्किल होगा। लेकिन आज हम नीतीश कुमार की बात कर रहे हैं। नीतीश कुमार क्या चीज़ है, नीतीश कुमार क्या शख्सियत है। देखिए, मेरी उम्र काफ़ी कम है, पत्रकारिता में एक्सपीरियंस भी उतना नहीं है जितना बड़े-बड़े पत्रकारों का है, लेकिन आज नीतीश कुमार से जुड़ी हुई एक ऐसी कहानी हम आपको बताएंगे, एक ऐसा किस्सा आपको सुनाएंगे जिसे सुनकर आप जान पाएंगे नीतीश कुमार किस चीज़ का नाम है, नीतीश कुमार कैसे व्यक्तित्व वाले नेता हैं। क्योंकि नीतीश कुमार से कई दफ़ा मेरी भी मुलाकात हुई है, नीतीश कुमार से कई दफ़ा सवाल जवाब के क्रम में मेरा भी उनसे सामना हुआ है, नीतीश कुमार से मुलाकात तो हुई है, बिहार का ही हूँ, इसलिए नीतीश कुमार को लेकर पढ़ता हूँ। बिहार के तमाम जितने बड़े-बड़े राजनीतिक चेहरे हैं, राजनीतिक शख्सियत हैं, उन्हें लेकर पढ़ता हूँ। और नीतीश कुमार क्या चीज़ है, नीतीश कुमार क्या शख्सियत है, क्या उनका राजनीति में व्यक्तित्व रहा है, इस वीडियो में आपको बताएंगे। एक छोटी सी कहानी सुनाते हैं, एक छोटा सा किस्सा सुनाते हैं आपको। साल 2004 की बात है जब नीतीश कुमार दो जगह से लोकसभा चुनाव लड़ रहे थे। नीतीश कुमार केंद्र में मंत्री भी रहे हैं अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में, लेकिन साल 2004 में जब आरजेडी, जो कि नीतीश कुमार की धुर विरोधी थी, लालू प्रसाद यादव की पार्टी आरजेडी ने 22 सीटें जीती थी और नीतीश कुमार भी, जो कि केंद्र में मंत्री थे उस समय, वे चुनाव हार गए थे बाढ़ से, लेकिन नालंदा से चुनाव जीत गए थे। देखिए, अगर हम आंकड़ों की बात करें तो बाढ़ से नीतीश कुमार उन्नीस सौ निन्यानवे में भी चुनाव जीते हैं और अगर हम आंकड़े देखें उन्नीस सौ छियानवे में जब लोकसभा के चुनाव हुए थे उस वक्त नीतीश कुमार ने विजय कृष्ण को चुनाव हराया था। उन्नीस सौ छियानवे के जो आंकड़े बताते हैं, नीतीश कुमार ने उस वक्त तीन लाख साठ हज़ार एक सौ छप्पन वोट पाए थे। बाढ़ लोकसभा के नतीजों की बात कर रहे हैं। वहीं विजय कृष्ण ने उस वक्त, जो कि जनता दल से चुनाव लड़े थे, दो लाख पंचानवे हज़ार तीन सौ दो मत प्राप्त किए थे और नीतीश कुमार उस वक्त चुनाव जीत गए थे। समता पार्टी से थे नीतीश कुमार, चुनाव जीत गए थे। लेकिन बाढ़ लोकसभा क्षेत्र से ही नीतीश कुमार चुनाव हार गए 2004 में। लेकिन नीतीश कुमार ने दो दो जगह से चुनाव लड़ा था, नीतीश कुमार चुनाव जीते भी 2004 में।
कहाँ से चुनाव जीते वो आपको बाद में बताएंगे, लेकिन पहले बाढ़ के नतीजों को देखिए। 2004 में जब चुनाव हुए लोकसभा के, उस वक्त आरजेडी ने 22 सीटें जीती, लालू प्रसाद को अपार सफलता मिली, जिसके बाद लालू प्रसाद केंद्र में मंत्री बनाए गए। हालांकि 2005 में फिर बिहार से सत्ता गंवानी पड़ी हाथ से, नीतीश कुमार उस वक्त मुख्यमंत्री बने। लेकिन नीतीश कुमार 2004 में जब चुनाव लड़े थे उस वक्त उन्हें तीन लाख नवासी हज़ार एक सौ अड़सठ वोट मिले थे और विजय कृष्ण ने उन्हें चुनाव हराया था, जो कि आरजेडी के उम्मीदवार थे। चार लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ छप्पन वोट विजय कृष्ण को मिले थे, तीन लाख नवासी हज़ार एक सौ अड़सठ वोट नीतीश कुमार को मिले थे। नीतीश कुमार चुनाव हार गए, इस बात का उन्हें काफ़ी दुख था। नीतीश कुमार ने अपने कार्यकर्ताओं से कह सके तो बात भी नहीं की थी ठीक से जब वो चुनाव हार गए थे, क्योंकि नीतीश कुमार ने बाढ़ के लिए बहुत कुछ किया। अगर हम रेलवे मंत्री रहते हुए देखें तो उन्होंने काफ़ी काम किया, जिन जगहों पर रेलवे लाइन गई नहीं थी वहाँ तक रेलवे का विस्तार कराया। इसके अलावा भी नीतीश कुमार ने कई ऐसे काम किए। आज भी अगर हम नालंदा की बात करते हैं तो नालंदा में नीतीश कुमार का वो आ, रेल इंजन, रेल की जो पहिए बनने वाले जो कारखाने हैं वो खोले गए हैं। तो ऐसी कई सारी फैक्ट्रीज हो गई या फिर रेलवे लाइन को लेकर के बातें होती हैं। अभी भी लोग चर्चा करते हैं कि नीतीश कुमार ने अपने रेल मंत्री रहते हुए, केंद्र में मंत्री रहते हुए कितना काम किया। लेकिन नीतीश कुमार उसी 2004 में नालंदा से चुनाव जीत गए थे। लेकिन नीतीश कुमार ने एक ऐसी शर्त रख दी, आप सोचिए नीतीश कुमार उस हार से इतने हताहत थे, इतने दुखी हो गए। बाढ़ का चुनाव जब वो हार गए, बाढ़ लोकसभा से चुनाव वो हार गए 2004 में, क्योंकि बाढ़ से उनका रिश्ता पुराना रहा था, बाढ़ से वो चुनाव जीते थे, बाढ़ उनका संसदीय क्षेत्र था। लेकिन नीतीश कुमार नालंदा से चुनाव जीत गए 2004 में। वहाँ के भी आंकड़े आपको दिखाते हैं। नालंदा से नीतीश कुमार ने जब चुनाव लड़ा था, उसी 2004 की बात है, तो चार लाख इकहत्तर हज़ार तीन सौ दस मत उन्हें मिले थे, यानी कि four lakh seventy one thousand three hundred ten. और उनके जो प्रतिद्वंदी रहे थे लोक जनशक्ति पार्टी के, यानी कि लोजपा के डॉक्टर कुमार पुष्पंजय, उन्हें तीन लाख अड़सठ हज़ार नौ सौ चौदह मत मिले थे, जो दूसरे स्थान पर थे, यानी कि three lakh sixty eight thousand nine hundred fourteen. तो नीतीश कुमार चुनाव जीत गए, लगभग एक लाख से ज़्यादा वोटों से चुनाव जीत गए। लेकिन नीतीश कुमार इतने दुखी हो गए, इतने दुखी हो गए कि वो एक कमरे में जाकर बंद हो गए। कहा जाता है उस वक्त नालंदा से उनके इलेक्शन एजेंट जो थे वो श्रवण कुमार थे। श्रवण कुमार से उनका रिश्ता काफ़ी पुराना है। श्रवण कुमार जो वही फिलहाल अभी मौजूदा समय बिहार सरकार में मंत्री हैं, वो उनके नालंदा से इलेक्शन एजेंट थे। टेलीफोन की घंटी बजती है, नीतीश कुमार को खबर दिया जाता है कि नालंदा से वो चुनाव जीत गए हैं। पहले आ, अगर हम इतिहास उठाकर देखें तो नीतीश कुमार ने नालंदा से कई लोगों को जितवाया है। अगर अभी भी देखें तो कौशलेंद्र कुमार जो कि वहाँ सांसद हैं, नीतीश कुमार की कृपा पर हैं, कौशलेंद्र कुमार ये मानते भी हैं। लेकिन नीतीश कुमार जब नालंदा से चुनाव जीते तो उन्होंने सर्टिफिकेट लेने से, जीता हुआ सर्टिफिकेट लेने से इनकार कर दिया। नीतीश कुमार इतने दुखी थे बाढ़ से चुनाव हार जाना, नीतीश कुमार को ये दुख सता रहा था और वो चिंता में डूब गए, कैसे हार गए, इतना काम किया फिर भी हार गए। आपको बता दें नीरज कुमार जो कि बिहार सरकार में मंत्री रहे हैं, फिलहाल जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता हैं, एमएलसी हैं, वो भी उस वक्त नीतीश कुमार के कार्यकर्ता थे।
युवावस्था में थे और नीतीश कुमार के लिए खूब प्रचार प्रसार करते थे। जब किसी की बात नीतीश कुमार ने नहीं सुनी, नीतीश कुमार न किसी की बात सुन रहे थे, ना वो सर्टिफिकेट लेने जा रहे थे, क्योंकि नालंदा से वो चुनाव जीत गए थे। दो बार फ़ोन की घंटी भी बज गई, दो बार वहाँ से फ़ोन भी आ गया कि हाँ चुनाव के नतीजे घोषित हो चुके हैं, जो जीते हुए उम्मीदवार हैं यानी कि नीतीश कुमार, वो आके सर्टिफिकेट ले लें। लेकिन नीतीश कुमार कहाँ जाने वाले? नीतीश कुमार ने अपने कार्यकर्ताओं से साफ साफ कह दिया कि बाढ़ से चुनाव हार गए, जनता ने मुझे नकार दिया। नालंदा क्या है? नालंदा तो राज्यसभा के समान है, यानी कि नालंदा के लोगों का तो प्रेम मिलता रहा है। नालंदा से चुनाव जीत गया, लेकिन जहां मैंने काम किया बाढ़ लोकसभा के लिए, वहां से जनता ने मुझे नकार दिया। विजय कृष्ण उस वक्त चुनाव जीत गए थे। नीतीश कुमार काफ़ी दुख में थे, लेकिन सर्टिफिकेट लेने की बात थी। देखिए नीतीश कुमार की शख्सियत किस शख्सियत, कौन सी शख्सियत है, नीतीश कुमार के व्यक्तित्व की जब हम बात कर रहे हैं तो नीतीश कुमार ने शर्त क्या रख दी? शर्त ऐसी जिसे सुनकर आज के समय में जो राजनेता होंगे, जो चुनाव जीते होंगे, वो भी हक्के बक्के रह जाएंगे। क्या वो ऐसी शर्त रख सकते हैं? नीतीश कुमार को जब मनाने की बारी आई, कौन उन्हें मनाए, किसी की बात नहीं सुन रहे हैं। और नीतीश कुमार उम्र में भी काफ़ी बड़े अनुभवी नेता, कौन उनसे जबान लड़ाए, आग्रह कर सकते हैं, आग्रह वो किसी की मान नहीं रहे हैं। तब फिर कामेश्वर सिंह, जो पढ़ा है मैंने, कामेश्वर सिंह जो कि पहले कांग्रेस पार्टी से चुनाव जीते हैं, नीतीश कुमार के बेहद करीबी रहे हैं, नीतीश कुमार बड़ा उन्हें आदर सम्मान देते थे। कामेश्वर सिंह पहले मोकामा से विधायक रहे, कांग्रेस पार्टी से चुनाव जीते। कामेश्वर सिंह पटना में भी रहते थे, राजेंद्र नगर में, लेकिन नीतीश कुमार से काफ़ी बेहतर रिश्ते थे। नीतीश कुमार, मैंने बताया कि नीतीश कुमार काफ़ी इज्जत करते थे कामेश्वर सिंह की। तब कामेश्वर सिंह को नीतीश कुमार को मनाने भेजा गया, कार्यकर्ताओं के अनुरोध पर कामेश्वर सिंह गए भी। कामेश्वर सिंह ने नीतीश कुमार को मनाया कि चल के कम से कम सर्टिफिकेट ले लिया जाए। ठीक है, जो होना था वो हो गया, चुनाव हार गए, काम भी आपने किया, लेकिन सर्टिफिकेट तो लेना होगा ना। नालंदा से चुनाव जीत गए हैं आप, सांसद तो हुए हैं। आपको बता दें 2004 में ही सुशील मोदी भी सांसद बने थे, भागलपुर से वो चुनाव जीत गए थे। बाद में जब 2005 में सरकार बनी तो फिर सुशील मोदी ने लोकसभा से इस्तीफा दिया और फिर वहाँ पर शहनवाज हुसैन सांसद बने थे। लेकिन जब नीतीश कुमार को सर्टिफिकेट लेने की बात हुई, कामेश्वर सिंह उन्हें मनाने गए। कामेश्वर प्रसाद सिंह जो कि मैंने बताया पूर्व विधायक रहे, नीतीश कुमार काफ़ी उनका सम्मान करते रहे, तो नीतीश कुमार ने शर्त रख दी, ना कोई जिंदाबाद के नारे लगाएंगे, ना कोई मुझे फूल वाला माला देगा, ना कोई मेरे ऊपर फूल छींटेगा। आप जरा सोचिए, नीतीश कुमार ने जब शर्त रख दी कि ना कोई जिंदाबाद के नारे लगाएंगे, यानी कि नीतीश कुमार जब सर्टिफिकेट लेने जाएंगे, वो कार्यकर्ता जो उत्साह में थे, खास करके नालंदा की बात जहां पर मतगणना स्थल था, वहां पर जब नीतीश कुमार जाएंगे और नीतीश कुमार चुनाव जीते हुए वहां से, तो कोई भी जिंदाबाद के नारे नहीं लगाएंगे, जिंदाबाद के नारे नहीं लगाए जाने हैं, ये शर्त रख दी थी नीतीश कुमार ने। और कोई फूल वाला माला नहीं देगा, कोई उन पर फूल नहीं छींटेगा, कोई जश्न की बात नहीं होगी, कोई जश्न नहीं मनाया जाएगा। फिर क्या था, नीतीश कुमार की बातें तो माननी थी। फ़ोन गया, इलेक्शन एजेंट थे, मैंने बताया श्रवण कुमार उस वक्त जो बिहार सरकार में मंत्री हैं, उन तक फ़ोन गया, कार्यकर्ताओं को शांत रखने को कहा गया, नीतीश कुमार वहाँ जाएंगे गाड़ी से, लेकिन जिंदाबाद के नारे नहीं लगेंगे। आप सोच सकते हैं आज के समय में अगर आप चुनाव जीत जाएं, आप भी जो घर बैठे हैं या जो भी राजनेता इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप चुनाव जीत जाएं तो क्या आप अपने कार्यकर्ताओं को जिंदाबाद के नारे लगाने से रोक सकते हैं? क्या आपको फूल माला गुलदस्ता नहीं देंगे जब आप काउंटिंग स्थल तक जाएंगे अपना सर्टिफिकेट लाने के लिए, भले आप कहीं से चुनाव हार चुके हों? क्या ये संभव है? तो कार्यकर्ताओं से भी कहा गया कि चुनाव जीत गए हैं ठीक है, लेकिन जिंदाबाद के नारे नहीं लगाए जाएंगे। एक बड़ी बात है, आप समझ सकते हैं नीतीश कुमार के व्यक्तित्व को इससे समझिए। नीतीश कुमार ने साफ एक समझ लिया था कि जनता ने उन्हें नकारा है, बाहर से वो हारे हैं, कहाँ चूक हो गई, कहाँ जनता का विश्वास नहीं जीत पाए, इस पर ज़्यादा मंथन करना उन्होंने उचित समझा। नालंदा में जीत क्या है, नालंदा की सीट तो राज्यसभा है, आपको पता होगा 2014 में भी जब नीतीश कुमार ने अकेले चुनाव लड़ा था, लोकसभा चुनाव, जेडीयू पार्टी अलग होकर चुनाव लड़ी थी, फिर भी नालंदा और पूर्णिया दो ऐसी सीटें थी जो कि जेडीयू जीत गई थी उस मोदी लहर में भी, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के फेस का कह सके तो जलवा चल रहा था, हर तरफ लहर चल रही थी, फिर भी बिहार में दो ऐसी सीटें थीं, नालंदा और पूर्णिया, जहां से जेडीयू चुनाव जीती थी। लेकिन नीतीश कुमार की शर्त मानने के बाद ही, हम 2004 की फिर बात कर रहे हैं, 2004 में जब नीतीश कुमार सर्टिफिकेट लेने गए, श्रवण कुमार को पहले ही कह दिया गया था, सभी कार्यकर्ताओं ने शांति से खड़ा रहना ही उचित समझा, क्योंकि नेता का हुक्म था, नेता की बात थी, नेता कहीं बुरा ना मान जाए। किसी भी व्यक्ति ने जिंदाबाद के नारे नहीं लगाए, ना नीतीश कुमार पर फूल बरसाए गए कि आप चुनाव जीत गए, आप सांसद बन गए हैं, ये बातें नहीं हुई। तो सोचिए नीतीश कुमार जिनकी चर्चा पूरे देश में आजकल हो रही है, पूरे बिहार सहित हम कह सकते हैं केंद्र की राजनीति में हो रही है, वो शख्सियत क्या है। कुछ पुराने किस्से ऐसे हम लेकर आए आपके सामने इस वीडियो के ज़रिए, जिससे आपने समझा और जाना कि नीतीश कुमार हैं क्या चीज़। लोग पूछते हैं 18 साल से बिहार के मुख्यमंत्री हैं, आपने देखा है इस बदलते हुए बिहार को, इस विकसित बिहार को, बिहार पहले क्या था और अब क्या है, ये बातें आपने कई नेताओं के मुंह से सुनी होंगी। भले ही लोग नीतीश कुमार के विरोधी रहें, लेकिन ऑफ द कैमरा कहते हैं कि बिहार तो बड़ा बदला है, पुल पुलियों का जाल बिछ गया है, बिजली अब हर समय रहती है, और रोड्स हो, हॉस्पिटल्स हो, स्कूलिंग की बात हो, टीचिंग की व्यवस्था हो, सरकारी विद्यालय हो, पहले तो विद्यालय थे भी नहीं, अब तो भवन भी हो गए हैं अपने, वो तमाम चीज़ें अब बिहार में उपलब्ध है और बिहार आगे बढ़ रहा है। उम्मीद है बिहार आगे और विकास के राहों पर आगे बढ़ेगा। लेकिन नीतीश कुमार की जब चर्चा हो रही है तो हमने सोचा कि इस वीडियो के जरिए आपको बताएं नीतीश कुमार हैं क्या चीज़। कई दफ़े गठबंधन बदला है, सरकारें बदली हैं, नीतीश कुमार के विरोधी ये भी कहते हैं कि इस्तीफा नीतीश कुमार देते हैं, लेकिन हमेशा बिहार के उप मुख्यमंत्री ही बदलते हैं। खैर वो अलग व्यंग्य है, लेकिन नीतीश कुमार है क्या चीज़, कैसे उन्होंने राजनीति में जब कदम रखा है, तो लंबी कहानी, बहुत सारे किस्से हैं उनको चुनाव को लेकर। दो बार वो जब विधायक का चुनाव लड़े थे तो चुनाव हार गए, लेकिन फिर भी हार नहीं मानी और तीसरी दफ़ा वो चुनाव जीत गए। फिर इसी बिहार विधानसभा में वो पहुँचे और आज विधानसभा जब आते हैं तो फिर क्या कहना है, प्रणाम करने वाले और कह सके उनकी खिदमत में लगे रहने वालों की कमी नहीं है। लेकिन शासन प्रशासन में काबिज नीतीश कुमार ने हर वक्त इस बात का ख्याल रखा है। आज भी जब विरोधी उन पर निशाना साधते हैं तो परिवारवाद और भ्रष्टाचार का आरोप लगाने से पहले सोचते हैं कैसे लगाएं आरोप, क्या तथ्य दें, क्योंकि वैसे कोई तथ्य उन्हें सामने नज़र आते भी नहीं हैं। विरोधी जो हैं वो कह सकें थोड़ा हिचकिचाते हैं इन बातों को कहने में, लेकिन फिर भी पक्ष और विपक्ष की लड़ाई चलती रहती है। उन खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। इस वीडियो में हमने उस कहानी के जरिए आपको बताने की कोशिश की है नीतीश कुमार का क्या व्यक्तित्व रहा है, कैसे उन्होंने चुनाव जीतने के बाद भी ये कह दिया जिंदाबाद के नारे नहीं लगाए जाएंगे। ये बड़ी बात है, एक बड़ी उपलब्धि भी कह सकते हैं। आज के नेता तो खैर ऐसा त्याग नहीं करेंगे, एक अलग त्याग की भावना तो है ही। आप live cities से बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।